कि आरक्षन को जो इंक्रीज आरक्षन को रोकने का काम करेंगे और हम लोग शुरू तौर से कहते हैं चुनाओं में भी हम लोग ने कहा था कि भाई ये बीज़ेपी के जो लोग है ये आरक्षन विरोधी लोग है कि आप लोगों को पता होगा कि आम लोग जाती अधारित घंदा जब कराई थी तब बीज़ेपी के लोगों ने इसी तरीके से कोर्ट पे प्यायल वगरे कराके रुखवाने का प्रयास किया अब लोगों की आंतर में जीत हुई और हम लोगों ने शर्वेश भी कराया जाती अधारित और उसके बाद 75 परसे डारेक्षन जो है पिछडों का ती पिछडों का दलेत अधिवास्यों का हम लोगों ने बढ़ाया और देव्यास अधिश्ट तो हम लोगों ने उस से में अब आपको पता है कि की दिसमबर के मा में नोवेंबर में में लोगों ने कर दिया यह काम और बढ़ाने का रेक्षर और दिसमबर में अभूनों का बनेटम का जो कभिनेट था यह भारत सरकार को भी हम लोगों रिक्ष्ट किया था उसके बाद विजय चौदरी और हैं लो हो गए हैं भाजपा और केंद्र सरकार ने अब तक इस काम को पूरा नहीं किया और हम को पता नहीं क्यों माने मुक्रिबंती जी अब चुपी साधे हुए हम लोग तो लगतार जो है तो इसकी लड़ाई लड़े संगर्श किये और हम लोगों ने आरक्षिन को बढ़वाया हम प्रदान मंत्री जो है अगर नहीं हो तो हम प्रस्ताव देना चाहते कि सर्व दल्य लोग जो है बिहार की लोग वो जाके प्रदान मंत्री से जाकर के मिलें और मिलकर के जो है इसको अनुछे दनों में जो है हम उड़वाने का काम करें तो यह तो हम लोग चाहते हैं कि वह सब लोगों को जो अधिकार है वंचे सोशित समाज का जिसके जिसनी अबादी है उसे साफसे लोगों को हक मिलना चाहिए स समान मिलना चाहिए अधिकार मिलना चाहिए तो हम लोग इस लड़ाई को अगे भी लड़ें और अगर विहाज सरकार अगर सुप्रीम कोट नहीं जाएगी तो राष्टे जनता दल सुप्रीम कोट ज़रूर जाएगी क्या मुक्मंत्री से बात करते सर्वादेले बैठा क्य प्रदानमादी से मिलने के कोई ऐसा सोच रहे हैं अगर होगा तो हम तो सोचे कि हम चिट्थी जो हैं कम से कम मुक्मंत्री को लिखी कि वह कम आपको हम लोगों कि जो सरकार ने महाग अरबंदन ने जो बढ़ाया जो हम लोग प्रेस कॉंफेंस किया कि इसको से दूल नाइन